Hello friends, welcome to my YouTube channel Stiphan Academy में आपका स्वागत है। और दोस्तों, आज का मैं वीडियो लेकर आया हूं BSc agriculture second semester वालों के लिए। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं principles of organicfarming के बारे में। तो organicfarming के बारे में बात करेंगे। जैसा कि मैंने अभी तक आप लोगों के लिए 3 वीडियो मैं प्रोवाइड करा चुका हूं और ये वीडियो का अगला पार्ट है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे और कुछ क्वेश्चंस जो बचे हुए थे आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट थे, तो उनको मैं इस वीडियो में लेकर आया हूं। और आप लोगों ने अगर चैनल पर अभी नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे चैनल पर जाकर आप लोग प्लेलिस्ट बनी हुई सेकंड सेमेस्टर की, वहां से वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को भी लाइक करिए और इसी प्रकार के वीडियो आप लोगों को लगातार एग्जाम तक मिलते रहेंगे। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या है कि जैविक किसान मिट्टी को कैसे समृद्ध करते हैं, मतलब मिट्टी में क्या डाला जाता है। जैविक खेती के अंतर्गत मिट्टी में क्या डाला जाता है, तो इसमें मिट्टी में डाला जाता है खाद और compost डाली जाती है। ठीक है, किसके अंतर्गत, मतलब मिट्टी को समृद्ध कैसे करते हैं, तो खाद और compost डालकर समृद्ध उसे मतलब मजबूत बनाया जाता है। ठीक है, अगला जो क्वेश्चन होगा कि जैविक खेती में खरपतवारों को कैसे नियंत्रित किया जाता है। तो खेती में जो खरपतवारों को नियंत्रित किया जाता है वो किसके द्वारा किया जाता है, लकड़ी के चिप्स, मल्च, कीटनाशक, शाकनाशी या उपरोक्त सभी के द्वारा। तो इसमें जो किया जाता है जैविक खेती के अंतर्गत, तो लकड़ी के चिप्स मल्च के द्वारा क्या किया जाता है, खरपतवारों को नियंत्रित करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन होगा हमारा कि जैविक प्रमाणीकरण के लिए अर्हता प्राप्त करने के लिए भूमि मिट्टी को कितने वर्षों तक बिना किसी प्रतिबंधित रसायन और अन्य पदार्थों का उपयोग किए जैविक माना जाना चाहिए। तो कितने वर्षों तक माना जाना चाहिए इसे जैविक, तो इसको जो जैविक माना जाना चाहिए वो 3 वर्षों तक माना चाहिए। कितने वर्षों तक, 3 वर्षों तक माना जाना चाहिए। ठीक है, इसके बाद होगा अगला कि जैविक खेती आंदोलन किस वर्ष शुरू हुआ था। तो जैविक खेती आंदोलन ये बड़ा ही फेमस क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जैविक खेती आंदोलन किस वर्ष हुआ। तो ये 1930 में शुरू हुआ था। कब हुआ था? 1930 में शुरू हुआ था। कहीं पर आपको इसका आंसर मिलेगा 1940 और कहीं पर मिलेगा 1930। तो आपको अकॉर्डिंग टू ऑप्शंस के अनुसार से इसे चुनना है 1930 और 40 में। ठीक है, इसके बाद अगला क्वेश्चन है कि जैविक खेती का महत्व और लाभ क्या है। तो जैविक खेती का महत्व और लाभ क्या है, तो इसमें यहाँ पर आप लोगों को 4 ऑप्शन दिए जा रहे हैं। महत्व और लाभ क्या है कि किसी रसायन का उपयोग नहीं किया गया है मिट्टी को, और बी नंबर में दिया गया है कि पर्यावरण के अनुकूल है, और सी नंबर में दिया गया है मिट्टी का स्वास्थ्य बढ़ाता है, या उपरोक्त सभी। तो इसमें जो सही आंसर होगा वो आपका क्या होगा, उपरोक्त सभी होगा, ऑप्शन डी नंबर। ठीक है, खेती के महत्व और जैविक खेती के महत्व और लाभ ये सभी हैं। अगला होगा 6 नंबर में कि किस देश में जैविक खेती प्रथा अधिक है। तो कौन सा ऐसा देश है जहाँ पर जैविक खेती अधिक की जाती है, तो बताइए। ए नंबर में ऑस्ट्रेलिया है, बी में भारत है, सी में संयुक्त राज्य अमेरिका तथा यूके है, यूनाइटेड किंगडम है। तो यहाँ पर जो मतलब किस देश में जैविक खेती अधिक अधिक प्रथा है, मतलब किस देश में ज़्यादातर जैविक खेती की जाती है, तो वो ऑस्ट्रेलिया देश है। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर राइट होगा। कौन सी है? ऑस्ट्रेलिया है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन दिया गया कि जैविक खेती में मिट्टी के स्वास्थ्य को बनाए रखने का सर्वोत्तम अभ्यास है। जैविक खेती में मिट्टी के स्वास्थ्य को बनाए रखने का सर्वोत्तम अभ्यास क्या है? ए नंबर में फसल चक्रण, बी नंबर में सिंथेटिक उर्वरक तथा काली मिट्टी का उपयोग करना, या फिर मोनोकल्चर। तो स्वास्थ्य को सर्वोत्तम बनाए रखने के लिए किसका अभ्यास करना चाहिए? इसका ऑप्शन नंबर आप लोगों का ए नंबर होगा, फसल चक्रण, मतलब क्रॉप रोटेशन का अभ्यास करते रहना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से किसकी जैविक खेती में अनुमति नहीं है, मतलब कौन सी ऐसी चीज़ है जिसकी जैविक खेती में, जिसको जैविक खेती के अंतर्गत नहीं अपनाते हैं। तो क्या होगा? सीवेज कीचड़, बी नंबर में फसल चक्रण, सी में फसलों को ढकें तथा बफर जोन। तो इसका सही जो आंसर होगा वो क्या होगा? तो सीवेज कीचड़ जो है ये जैविक खेती के अंतर्गत नहीं आता है। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर राइट होगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत में जैविक खेती के लिए पानी का मुख्य स्रोत कौन सा होता है? तो जैविक खेती किसके द्वारा की जानी चाहिए या फिर जैविक खेती करने के लिए मुख्य स्रोत जो है वो क्या है? ए नंबर में नदियाँ, बी नंबर में महासागर, सी में टैंक और कुएं या बोरवेल। तो सही आंसर जो होगा वो कुएं और बोरवेल होगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर आप लोगों का डी नंबर राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्मी कंपोस्टिंग किसके द्वारा तैयार की जाती है? तो वर्मी कंपोस्टिंग जो होती है ये किसके द्वारा तैयार करते हैं? पशु के द्वारा, कीड़े, बैक्टीरिया या कवक? बताइए। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है कि इसमें वर्मी कंपोस्टिंग किसके द्वारा तैयार की जाती है? तो वर्मी compost किसके कीड़ों के द्वारा तैयार की जाती है। ऑप्शन नंबर इसका बी नंबर राइट होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन होगा क्वेश्चन नंबर 11 कि पारंपरिक खेती की तुलना में जैविक खेती में फसल की पैदावार होती है। तो पारंपरिक और जैविक खेती की तुलना में क्या अंतर है, मतलब दोनों में डिफरेंस करके आप लोगों को देखना है कि इसमें ए नंबर में होगा पारंपरिक खेती से कम, बी में पारंपरिक खेती से अधिक, सी में दोनों बराबर हैं और डी में उपरोक्त में से कोई नहीं। चारों ऑप्शन में से आप लोगों को बताना है कौन सा ऑप्शन सही है कि पारंपरिक खेती में तुलना और जैविक खेती की तुलना में किसमें फसल पैदावार जो होती है वो अधिक होती है। तो इसमें जो होगा आपका ए नंबर राइट होगा, पारंपरिक खेती से कम होती है। जैविक खेती में क्या होता है? पारंपरिक खेती से कम होती है, ठीक है। अगला क्वेश्चन होगा कि इस फसल में मुख्य रूप से एजोला जैव उर्वरक का प्रयोग किया जाता है। किस फसल में मुख्य रूप से एजोला जैव उर्वरक का उपयोग किया जाता है? तो इनमें से ऑप्शन आप लोगों को दिए जा रहे हैं यहाँ पर चार, ज्वार, चावल और धान, मक्का और बाजरा। तो इसमें किस में करते हैं? तो इसका जो होगा वो बी नंबर राइट होगा। जो आपने अगली क्लास, अगर मेरी पिछली वाली जो क्लासें हैं, जो मैं 3 क्लासें अपलोड कर चुका हूँ, अगर वो आप लोगों ने देखी होंगी तो आप लोगों को ज़रूर पता होगा कि क्या है उसमें। मैंने भी ये क्वेश्चन वहाँ पर भी मैंने पढ़ाया हुआ है कि चावल और धान में एजोला का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका बी नंबर राइट होगा। अगला क्वेश्चन है कि कौन सी निम्नलिखित में से कौन नाइट्रिफिकेशन अवरोधक है? तो नाइट्रिफिकेशन जो अवरोधक होती है वो क्या होती है, मतलब कौन सी जो ऐसी मतलब जो खली है जो नाइट्रिफिकेशन में अवरोध पैदा करती है। तो ऑप्शन नंबर आपका नीम, बिनौला, मूंगफली तथा सरसों। तो इसमें जो चार आंसर दिए जा रहे हैं वो होगी क्या होगी, नीम केक होगी, मतलब नीम की जो खली होती है वो नाइट्रिफिकेशन क्रिया की अवरोधक होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन होगा कि भारत में राष्ट्रीय जैविक केंद्र स्थित है। भारत में राष्ट्रीय जैविक केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो गाजियाबाद, कोच्चि, हैदराबाद तथा पुणे में। तो ये जो केंद्र है वो कहाँ पर स्थित है? हमारा गाजियाबाद में स्थित है। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर राइट होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि मृदा पीएच को मिलाकर बढ़ाया जा सकता है। तो मृदा पीएच में क्या मिलाएं जिससे कि मृदा पीएच बढ़ जाए? तो क्या मिलाते हैं इसमें? एक नींबू, नाइट्रोजन, रेत और पोटास। तो नींबू को इसमें नींबू को मिलाया जाता है जिससे क्या होता है, मृदा का पीएच बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन होगा कि कौन सा देश खेती योग्य क्षेत्रों में जैविक खेती के तहत क्षेत्र का सबसे कम प्रतिशत दर्शाता है? तो कौन सा ऐसा देश है जो जैविक खेती के अंतर्गत आता है लेकिन सबसे कम प्रतिशत जो होती है वो उसकी सबसे कम प्रतिशत मात्रा वो दर्शाता है? तो कौन सा होगा इसमें जो सही आंसर होगा वो भारत, ऑस्ट्रेलिया, चीन तथा संयुक्त राज्य अमेरिका। तो वो क्या होगा, वो भारत ही होगा। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर सही होगा। अगला क्वेश्चन होगा कि जैविक खेती खेती प्रणाली का प्रमुख घटक क्या है? तो जैविक खेती खेती प्रणाली का प्रमुख घटक क्या है कि कीटनाशक हैं, जैव उर्वरक हैं, सिंथेटिक उर्वरक हैं तथा जैव उर्वरक हैं। तो इसमें क्या होगा कि जैव उर्वरक होगा। ठीक, ऑप्शन नंबर आपका डी नंबर राइट होगा। अगला क्वेश्चन होगा कि हरी खाद की फसल में खेत में उगाना तथा उसकी हरित अवस्था को उसी खेत में समाहित करना क्या कहलाता है? उसे हरी खेत की अवस्था में ही समाहित करना जो कहलाता है वो यथा स्थान हरी खाद कहलाती है। पूर्व स्थिति हरी खाद नहीं, हरी खाद की पत्ती भी नहीं, उपरोक्त में से कोई भी नहीं। ऑप्शन नंबर आपका बी नंबर राइट होगा, यथा स्थान हरी खाद उसे कहा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन होगा कि नियंत्रित वातावरण में केंचुओं के प्रजनन और पालन को क्या कहा जाता है? केंचुओं को प्रजनन और पालन दिया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? तो उसे क्या बोला जाता है? Vermi wash, vermi culture, vermi composting तथा बर्मी कास्टिंग। तो उसे क्या बोला जाता है? बर्मी कल्चर बोला जाता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका बी नंबर राइट होगा, बर्मी कल्चर। अगला होगा क्वेश्चन नंबर 20 कि भारत के लिए प्रमुख जैविक उत्पाद निर्यात है। तो जैविक उत्पाद निर्यात जो बाजार है वो कहाँ पर है? मतलब जैविक उत्पादों का जहाँ पर निर्यात किया जाता है तो वो कहाँ पर है बताइए? चीन, यूएसए, कनाडा तथा यूरोप में। तो यहाँ पर आप लोगों को चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो ये कहाँ पर है? यूरोप में है। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका डी नंबर राइट होगा, यूरोप में।
अगला क्वेश्चन होगा कि जैविक कृषि पद्धतियों की मुख्य अवधारणा है। तो जैविक कृषि पद्धतियों की जो मुख्य अवधारणा है वो क्या है कि देश को वापस दो, प्रकृति को वापस दो, या मिट्टी को वापस दे दो, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसकी जो अवधारणा होती है वो बी नंबर होती है, मतलब प्रकृति को वापस दो, मतलब प्रकृति का वापस से प्रयोग करो, ठीक है। तो दोस्तों अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस करें, जिससे आपको आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाया करे। और वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो इसे लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर दीजिए, जिससे उनकी भी मदद हो जाएगी और उन लोगों को भी ये क्वेश्चंस पढ़ने के लिए मिल जाएंगे और आपका पेपर भी अच्छा होगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन क्या है कि जैविक खेती के प्रमुख सिद्धांत हैं। तो जैविक खेती के निम्न में से क्या प्रमुख सिद्धांत है? मिश्रित खेती, फसल चक्र, जैविक चक्र तथा उपयुक्त सभी। तो इसमें जो आंसर होगा वो आपका क्या होगा? उपयुक्त सभी होगी ये, ठीक है। Option number D number right होगा। अगला क्वेश्चन है कि जैविक और गैर जैविक खाद्य पदार्थों के बीच अंतर पहचानने का सबसे अच्छा तरीका जो है वो क्या है? तो अंतर पहचानने का वो सबसे अच्छा तरीका क्या है? जैविक लेवल देखें, निचोड़ परीक्षण द्वारा, कीमत से, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसमें क्या होगा? जैविक लेवल देखें। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर सही होगा, ठीक है। जैविक लेवल को देखकर पता कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन होगा कि भारत का पहला कौन सा राज्य है, भारत का पहला कौन सा राज्य है जिसमें जैविक खेती को बखूबी अपनाया गया? तो कौन सा ऐसा राज्य है जिसमें जैविक खेती को अपनाया गया था? तो इसका जो आंसर होगा आप लोगों को पता होगा कि सिक्किम है, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका बी नंबर राइट होगा, सिक्किम राज्य ऐसा है जहां पर जैविक खेती को सबसे पहले अपनाया गया था। अगला क्वेश्चन होगा, अगला क्वेश्चन क्या है 25 में, 25 नंबर में कि हरी खाद जैव उर्वरक कौन सा है? तो हरी खाद जो जैव उर्वरक है हरी खाद का वो क्या है? मक्का, धान, ससवेनिया तथा उपरोक्त में से कोई नहीं। तो हरी खाद के लिए जैव उर्वरक कौन सा है? ससवेनिया, ठीक। ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर राइट होगा। अगला क्वेश्चन है कि आमतौर पर हरी खाद की फसल की पैदावार बढ़ती है। आमतौर पर हरी खाद से फसल की पैदावार बढ़ती है, तो पैदावार जो होती है वो कितने परसेंट बढ़ती है? 10 से 15, 20 से 25, 30 से 50 तथा 70 से 80। तो हरी खाद से जो फसल की पैदावार में जो वृद्धि होती है वो कितनी हो जाती है? लगभग 30 से 50% हो जाती है, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर राइट होगा, 30 से 50%। अगला क्वेश्चन होगा कि एजोला उर्वरक के रूप में फसल की पैदावार बढ़ाता है। तो एजोला जैव उर्वरक के रूप में फसल की पैदावार बढ़ाता है, तो कितनी पैदावार बढ़ाता है? 70, 60%, 50% या 40%? लगभग 50% पैदावार बढ़ाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर राइट होगा। अगला क्वेश्चन है कि कृषि पद्धतियों में कौन सी पद्धति पर्यावरण अनुकूल है? तो कौन सी ऐसी पद्धति होती है जो पर्यावरण के अनुकूल आती है? तो इसमें हाइड्रोपोनिक्स, पारंपरिक खेती, जैविक खेती या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसमें जो होगा आपका सही आंसर क्या होगा कि जैविक खेती पर्यावरण के अनुकूल आती है, ठीक। ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर राइट होगा। अगला क्वेश्चन है कि जैविक खेती जैविक खेती लागत है। तो जैविक खेती की खेती लागत है तो कैसी है? पारंपरिक खेती से अधिक, पारंपरिक खेती से अधिक, पारंपरिक खेती कम, बराबर या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो होगा उसका क्या नंबर होगा? इसका ए नंबर होगा, मतलब पारंपरिक खेती से अधिक होती है लागत। ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर राइट होगा। अगला क्वेश्चन है कि मिट्टी की उर्वरता कम हो जाती है। तो मिट्टी की जो उर्वरता है वो कम हो जाती है, तो किस स्थिति, कौन सी ऐसी स्थिति बनती है जब मिट्टी की उर्वरता जो होती है वो कम हो जाती है? तो कैसे होती है? मतलब खराब जल निकासी की वजह से, अत्यधिक पानी देने की वजह से, या उर्वरकों का असंतुलित प्रयोग, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा कि उर्वरकों का असंतुलित प्रयोग होने से मिट्टी की उर्वरता कम हो जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन होगा कि क्या भारत में जैविक खेती के लिए कोई सब्सिडी प्रदान की जाती है? तो भारत में क्या होता है, जैविक खेती के लिए कोई सब्सिडी यदि दी जाती है, हाँ, नहीं, या फिर निर्भर करता है, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा कि हाँ, जैविक खेती के लिए क्या होता है, सब्सिडी की व्यवस्था की गई है। ऑप्शन नंबर ए राइट होगा। अगला क्वेश्चन है कि पौधों की वृद्धि के लिए आवश्यक 3 प्राथमिक पोषक तत्व कौन से हैं? पौधों की वृद्धि के लिए 3 आवश्यक पोषक तत्व कौन से हैं? ए नंबर में नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटेशियम, मतलब NPK। B number में कैल्शियम, जिंक और तांबा, और सी नंबर में दिया गया कैल्शियम, सल्फर, मैग्नीशियम, और डी नंबर में दिया गया जिंक, बोरान और तांबा। तो इसमें आप लोगों को कौन सा ऑप्शन चुनना है कि जो पौधों की वृद्धि के लिए आवश्यक 3 पोषक तत्व हैं, तो वो कौन से हैं पोषक तत्व? तो आप लोगों को पता होगा NPK जो हैं ये पोषक तत्व। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर सही होगा, नाइट्रोजन, फास्फोरस तथा पोटेशियम। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि किस फसल विधि से एक ही भूमि पर एक साथ दो या दो से अधिक फसलें उगाना शामिल होता है? तो किस विधि में एक ही भूमि पर दो या दो से अधिक फसलें उगाई जाती हैं और उसे मतलब क्या कहा जाता है? तो उसे मिश्रित फसल, अंतरा फसल, अल्ट्रा क्रॉपिंग या फिर गहन फसलीकरण। तो इसे कहा जाता है मिश्रित फसल। क्या कहा जाता है? मिक्स्ड क्रॉपिंग इसे कहा जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन होगा कि कृषि खाद्य क्षेत्र में GMO का क्या अर्थ होता है? तो GMO का क्या अर्थ होता है? कृषि खाद्य क्षेत्र में जो GMO होती है वो क्या होती है? तो सुप्रभात अधिकारी, विकास परिपक्वता जीव, अनुवांशिक जीव रूप से संशोधित जीव तथा सामान्य चिकित्सा आदेश। तो GMO जो होता है वो क्या होता है? तो आनुवंशिक रूप से संशोधित जीव होता है। ठीक, ऑप्शन नंबर आपका सी नंबर सही होगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन एक कृत्रिम पोषक तत्व है, कृत्रिम खनिज पोषक तत्व है? तो कौन सा ऐसा है जो कृत्रिम खनिज पोषक तत्व के रूप में कार्य करता है? ऑप्शन दिए गए हैं खाद, vermi compost, farmyard manure, farmyard खाद मतलब जिसे गोबर की खाद कहा जाता है, और अगला डी नंबर दिया गया उर्वरक। तो चूज करके आप लोग बताइए कि इसमें कौन सा आंसर सही होगा। तो इसमें जो सही होगा वो कृत्रिम रूप से क्या बनता है? Farmyard manure.
जो कि पशुओं के गोबर आदि से बनती है, ठीक है। फार्मयार्ड मैन्योर इसका फुल फॉर्म होता है, शॉर्ट फॉर्म होता है FYM भी कहते हैं और हिंदी में इसे गोबर की खाद कहा जाता है। अगला है 36 नंबर में क्या है क्वेश्चन में कि अंतर फसल क्या है। तो अंतर फसल क्या है कि आपूर्ति किए गए पोषक तत्वों का अधिकतम उपयोग, निरंतर सिंचाई या फिर फसलों की पंक्तियों का कोई निरंतर पैटर्न नहीं या एक समय में दो फसलों की कटाई। तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या होगा, वो होगा फसलों की पंक्तियों का कोई पैटर्न निर्धारित पैटर्न नहीं है, ठीक है, अंतर फसल कहलाता है। अगला क्वेश्चन होगा कि निम्नलिखित में से कौन सी प्रक्रिया मिट्टी की उर्वरता को कम करती है। तो कौन सी ऐसी प्रक्रिया है जो मिट्टी की उर्वरता को जो है वो कम करती है? वो सघन फसलें उगाना कृषि, अंतर फसल या फसल चक्रण या कवर फसलें। तो ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर सही होगा, सघन फसलें उगाना, ठीक है। क्या होगा? सघन फसलों को उगाना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किन पौधों या फसलों में नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले जीवाणु होते हैं। तो कौन सी ऐसी फसल है जिसमें नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने वाले जीवाणु पाए जाते हैं? कपास में, धान में, मक्का में या चने की फसल में। तो किस में पाए जाते हैं? तो चने की फसल में ज़्यादा पाए जाते हैं। ऑप्शन नंबर आपका डी नंबर राइट होगा, ठीक है। अगला है इनमें से कौन सा रसायन के प्रयोग से बनाया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा रसायन के प्रयोग से बनता है, मतलब रसायन किस में प्रयोग किए जाते हैं? कीटनाशक में, जैविक खाद में, जैविक उर्वरक में तथा जैविक खाद में। तो बताइए आप लोग, एक ऑप्शन आप लोगों का दोबारा रिपीट किया गया, जैविक खाद, जैविक खाद दो जगह दिया गया है। तो आप लोग बताइए, अब तीन ही ऑप्शन बचे हुए हैं इसमें कि आप लोगों को क्या लग रहा है। तो कीटनाशक जो बनाया जाता है ये रसायनों के प्रयोग से बनाया जाता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर आपका ए नंबर राइट होगा। अगला क्वेश्चन है कि भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है। ये सबसे पहले आप लोगों का बहुत ही सरल क्वेश्चन, इससे सरल क्वेश्चन कोई हो ही नहीं सकता। गांधी, MS Swaminathan, Nehru तथा पटेल। तो इसमें क्या होगा? स्वामीनाथन आपका सही आंसर होगा, option number B, MS Swaminathan, ठीक है। चलिए दोस्तों, ये आप लोगों के मैंने 40 क्वेश्चन लगभग करा दिए हैं। तो वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक करिए और एग्जाम से पहले ज़रूर इसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिए, ठीक है। चलिए मिलते हैं आप लोगों को, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।